जय माता दी मित्रों, मेरा नाम Pandit Prakash Joshi, स्वागत है मेरे YouTube channel Astro aaj में। मित्रों, आज हम चर्चा कर रहे हैं तुला राशि यानी libra के अप्रैल 2021 के राशिफल के बारे में। कैसी होगी तुला राशि वालों की धन की स्थिति, परिवार की स्थिति, संतान की स्थिति और उनके स्वास्थ्य की स्थिति, उनकी नौकरी की, उनके व्यापार की, उनके प्रेम की, उनकी शादीशुदा लाइफ के, इसके बारे में मित्रों इस कार्यक्रम में हम चर्चा करने वाले हैं। और ये मासिक राशिफल के हिसाब से हम देखेंगे कि, कि क्या ग्रह कॉम्बिनेशन बन रहा है, क्या आपको निर्णय लेना चाहिए, कब तक टाइम खराब है, कब तक आपके लिए अनुकूल है, इसके बारे में मित्रों इस कार्यक्रम में डिटेल में बात करेंगे। मित्रों, आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरा राशिफल पसंद आता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अगर आपने सब्सक्राइब कर रखा है तो आपने नोटिफिकेशन आइकन को ऑल में ऑन नहीं किया, इसलिए मेरी सारी अपडेट आपको नहीं मिल पाती है। आप, आप नोटिफिकेशन आइकन को ऑल में ऑन कर लें। और अगर आप फेसबुक में जुड़े हैं तो मेरे का मेरे पेज से को लाइक करें, उससे जुड़े और अगर आपको ये राशिफल अच्छा लगता है तो शेयर भी ज़रूर करें। मित्रों, जैसा कि आप जानते हैं, बार बार बताने की ज़रूरत नहीं है, आप जानते ही हैं कि seven two one zero one two four two eight nine जो हमारा व्हाट्सएप नंबर है, उसमें हम और आप बातें करते हैं और आप मुझसे कुंडली के बारे में जानते हैं, अपनी डिटेल आप भेजते हैं, मैं आपको उपाय देता हूँ, जितना मेरे से हो सकता है मैं आपका हेल्प करने का प्रयास करता हूँ। सबकी तो नहीं कर पाता मैं मित्रों, लेकिन जिन जिन की कर पाता हूँ तो उन लोगों में से अगर देखा जाए तो तुला राशि वाले जितने भी जातक और जातिकाओं की आप मार्च के महीने में मेरे से जितनी बात हो पाई तो उनमें कुछ घटनाएं जो हैं उनकी कॉमन पाई गई। कुछ घटनाएं उनकी पर्सनल थी, चाहे लव एंड अफेयर से रिलेटेड हो, चाहे प्रॉपर्टी से रिलेटेड हो, मुकदमेबाजी से रिलेटेड हो, नौकरी से संबंधित हो, व्यापार से संबंधित हो, फंसे धन से रिलेटेड हो, वो जो आपकी पर्सनल बातें हैं वो तो सब ही अलग पाई जाएगी मित्रों। लेकिन जो कॉमन घटनाएं हैं उसके बारे में यहाँ पर मैं चर्चा करता हूँ, जो तुला राशि वालों में मोस्टली कॉमनली हमने देखा, क्योंकि हम डेली की डेली कम से कम सौ से लेकर डेढ़ सौ लोगों से बात करते ही करते हैं, हमारी टीम बात करती है। तो कॉमनली जो तुला राशि वालों ने जो घटनाएं बताई वो बताता हूँ। सबसे पहला चीज़, मार्च के अंदर आ, तुला राशि वालों के यात्रा के योग बने। दूसरा न, और मार्च के अंदर नौकरी में कोई नया बदलाव आया या कोई ना कोई नया परिवर्तन आया, अच्छा या बुरा दोनों ही तरह के परिवर्तन सुनने को दिखे। और इसी तरह से नौकरी के अंदर तीसरा बदलाव आया, नौकरी के अंदर बहुत लोगों के ट्रांसफ़र हो गए, खासकर जो सरकारी नौकरी के अंदर थे उनके ट्रांसफ़र के योग बने और बहुत सी प्राइवेट में भी ऊंचे पद पदवी में थे उनको भी चेंज किया गया, यानी नौकरी चेंज के योग भी बने। और चौथी जो कॉमन घटना रही कि तुला राशि वाले जातक और जातिकाओं के परिवार में मार्च के महीने में शादी या समारोह हुआ या रिश्तेदारी में मित्रों में शादी या समारोह हुआ, उसमें वो शामिल हुए।
तो ये जो चार घटनाएं थी ये आप लोगों ने ही मार्च में तुला राशि वालों ने बताई है, वही मैं आपको शेयर कर रहा हूँ। अब अप्रैल के बारे में बात कर लेते हैं। अप्रैल में पहले स्वास्थ्य के बारे में बात कर लेते हैं। तो स्वास्थ्य के स्वामी हैं शुक्र। शुक्र अभी छठे भाव में बैठे हैं, तो स्वास्थ्य में देखा जाए तो तुला राशि के लिए अप्रैल का महीना मिश्रित फलदायक रहेगा, यानी हाफ अच्छा और हाफ बुरा। एक तारीख से लेकर पंद्रह अप्रैल तक तो आपको कफ की प्रॉब्लम रहेगी, तुला राशि वालों को ईएनटी की प्रॉब्लम रहेगी, बुखार की प्रॉब्लम रहेगी, हॉस्पिटल या डॉक्टर के अचानक चक्कर लग सकते हैं, कॉमन चीज़ है, बहुत ज़्यादा मेजर इशू नहीं है। इसी प्रकार से सोलह तारीख से और तीस तारीख तक देखा जाए तो सोलह तारीख से तीस तारीख तक का आपका जो स्वास्थ्य है अति उत्तम रहने वाला है और हेल्थ को ठीक करने के आप कुछ प्रयास भी करेंगे, या तो आप कोई योग करने वाले हैं सोलह तारीख के बाद या वॉक करने वाले हैं, हेल्थ में आप सचेत हो जाएंगे। सोलह के बाद ऐसा परिवर्तन आएगा आप में। अब बात कर लेते हैं तुला राशि वाले जातक और जातिकाओं के धन के बारे में। तो एक तारीख से लेकर, पहले तो मैं बता देता हूँ, धन भाव में चंद्रमा और केतु दो ग्रह बैठे हैं, तो कहीं ना कहीं अप्रैल का महीना भी मिश्रित फलदायक रहेगा, यानी आधा महीना अच्छा आधा महीना खराब। एक तारीख से लेकर और पंद्रह अप्रैल तक देखा जाए तो आपका खर्चा अधिक पे अधिक रहेगा, आय से अधिक व्यय आपका रहेगा, धन के कार्यों में विघ्न आपका रहेगा और धन के लिए आपकी किसी से लड़ाई या बहस भी हो सकती है, हालांकि वो विवाद छोटा ही होगा, कुछ समय के लिए होगा। हाँ, सोलह तारीख के बाद से लेकर तीस तारीख तक आपका धन का फ्लो, धन से संबंधित रुका हुआ काम बन जाएगा। इसी परि, परि, इसी प्रकार से परिवार भाव की देखा जाए तो परिवार भाव में गुरु और शनि दोनों ग्रह बैठे हुए हैं, तो अप्रैल का महीना परिवार के सदस्यों के लिए, परिवार के लिए बहुत लाभकारी रहेगा, यानी परिवार के किसी सदस्य का स्थान परिवर्तन के योग नजर आ रहे हैं। यदि आप किराए के मकान में रहते हैं तो आपके भी स्थान परिवर्तन के योग नजर आ रहे हैं। और साथ ही साथ आपकी कुंडली के अनुसार अप्रैल के महीने में आपका वाहन का खर्चा आपका लिखा हुआ है जो कि होगा, और कोई ना कोई मांगलिक कार्यों में जाने के आपके योग नजर आ रहे हैं, या परिवार में कोई ना कोई मांगलिक कार्य अप्रैल के महीने में होने वाला है और उसमें परिवार के साथ में आपकी यात्रा भी होगी। इसी प्रकार से अब बात कर लेते हैं संतान भाव की। तो संतान भाव में देखा जाए तो संतान भाव के स्वामी है शनि, शनि केंद्र में बैठे हैं, तो संतान के लिए भी अगर आपकी बड़ी संतान है तो उसके लिए अप्रैल का महीना बड़ा लाभकारी है। एक तारीख से लेकर तीस अप्रैल तक संतान का अगर देखा जाए तो उनके लिए बहुत लाभकारी है, उनकी जो बुरी आदतें हैं उस पर कंट्रोल आएगा, पहला चीज़ ये नज़र आ रहा है। और संतान के मांगलिक कार्य, जॉब से रिलेटेड कार्य या पढ़ाई से रिलेटेड कार्य वो अच्छे संपन्न होंगे। तो कुल मिला के या वो कोई गवर्नमेंट जॉब में अप्लाई कर रहे हैं या गवर्नमेंट कोई प्रतियोगिता आ रही है अप्रैल के महीने में, तो आपकी संतान को फुल प्रिपरेशन करने की ज़रूरत है, क्योंकि बहुत अच्छे अप्रैल में ग्रह के कॉम्बिनेशन बने हैं। अगर अप्रैल में एग्ज़ाम हुआ तो आगे के महीने की मैं नहीं बता सकता, लेकिन अप्रैल के महीने में तुला राशि वाले जातक और जातिकाओं की संतान का अगर एग्ज़ाम हुआ, बड़ा कोई एग्ज़ाम, तो उसमें पास होने के चांसेस अच्छे योग बनते हैं। इसी प्रकार से अब बात कर लेते हैं दाम्पत्य जीवन की। देखिए, दाम्पत्य जीवन के स्वामी मंगल या मंगल राहु के साथ में इस वक्त बैठे हुए हैं, तो अप्रैल के महीने में आपको जो है मिश्रित फलदायक ये अप्रैल का महीना रहने वाला है। यानी सबसे पहले हम प्रेमी और प्रेमिकाओं की बात करें तो प्रेमी और प्रेमिकाओं में अप्रैल के महीने में वाद विवाद के अच्छे योग बन रहे हैं और आपके जो पार्टनर है उसको कोई भुगतान करना पड़ेगा, या तो उनका कोई चालान कटेगा या कोई ना कोई सरकारी भुगतान उनको करना पड़ेगा। तो अपने पार्टनर को बोलें कि गाड़ी सही से चलाए अप्रैल के महीने में। पति और पत्नी की बात करें तो उनके लिए अप्रैल का महीना सामान्य फलदायक रहेगा और पार्टनर के साथ में कहीं की यात्रा भी लिखी हुई है। इसी प्रकार से व्यापारियों की बात करें, जो तुला राशि वाले जातक और जातिकाएं व्यापार करते हैं उनके लिए अप्रैल का महीना कैसे रहने का। व्यापार के स्वामी हैं चंद्र, चंद्र केतु के साथ में इस अप्रैल के महीने में विचरण कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं एक तारीख से लेकर 28 तारीख तक धन में बहुत अच्छी वृद्धि होने वाली है और जो व्यापार से संबंधित किसी वस्तु में आप, आप खरीदने वाले भी हैं, यानी कि धन तो आपको अच्छा मिलेगा व्यापारियों को अप्रैल के महीने में, लेकिन आप जो है अपने व्यापार में अच्छा खासा अप्रैल के महीने में निवेश भी करने वाले हैं। तो कुल मिला के धन आएगा और धन निवेश में जाएगा भी, ऐसा योग नजर आ रहा है। तो मित्रों, इस कार्यक्रम में बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त। जय माता दी मित्रों।
रंजीत जी, आप गुरुजी से कब से जुड़े हैं और आपका अनुभव क्या कहता है?
मैं पिछले लास्ट दस ईयर टेन ईयर्स हो गए जुड़े हुए पंडित से। और मेरे का मेरा अनुभव तो ये कि मैं ज़मीन से जब था उस समय पंडित जी मैं कुछ भी नहीं था, तो मैं गुरु जी के पास आया और उनकी कृपा से बहुत कुछ पाया और बहुत कुछ अच्छा हुआ। और जबकि चार पाँच साल हो गए पंडित जी मिले नहीं, तो मैं बहुत बे, बेचैन हो गया।
परेशान हो गए। हम्म हम्म हम्म।
<laughs> तो इसलिए आज गुरु जी मिले मुझे, तो मेरे को देख कर के मेरे को इतनी एनर्जी बढ़ गई कि मतलब समझो को गुरु जी का हाथ सर पे तो सारा कल्याण हो गया।
मिले हैं, चलो। तो सारा कल्याण हो गया। चलो
तो मेरे को बहुत खुशी हुई और मैं आगे भी पंडित से हमेशा जब तक रहूँगा जुड़ा रहूँगा मैं
चलो चलो, माता रानी आपकी सारी मनोकामना पूर्ण करे और गुरुजी का भी आशीर्वाद रहे।
तो।
चलो।
जय माता दी।